हलो एंड वेलकम स्टूडेंट्स तू मनु का ग्यान और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं दा एडवेंचर ओफ टोटो बहुत ही मज़ेदार चैप्टर है थोड़ी सी फनी स्टोरी है लेकिन इसको बहुत शॉट में कवर करने वाले हैं जैसे हमने और चैप्टर्स को कवर कर तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं ये कहानी है रसकिन बॉन्ड और उसके दादा जी के बारे में रसकिन बॉन्ड के दादा जी को बहुत सारे एनिमल्स को पालने का शौक था डिफरेंट डिफरेंट वेराइटीज के बहुत सारे एनिमल्स उनके घर में यूं ही रहत थी उनको animals से इतना प्यार नहीं था जितना दादा जी को था एक दिन की बात है दादा जी को एक तांगे वाला दिखता है जिसके पास एक बहुत क्यूट सा प्यारा सा छोटू सा बंदर होता है वो जब उस बंदर को देखते हैं तो उनका मन में लालच आने लग जाता है कि क जोना मैं इस बंदर को ले लू, ये बंदर इस तांगे वाले के पास कर क्या रहा है आखिर, काश ये बंदर मेरे भी जून के अंदर आ जाये, और मैं इसको अपने एक personal collection के अंदर रख सकूंगा, तो वो इस तांगे वाले के पास चाते हैं और पूछते हैं, अरे भाई कहां से आया तुम्हारे पास ये बंदर कितने का दोगे भाई तो वो बोलता है बाबु जी ये बंदर तो हमें मिल गया था आप पताईए आप हमें इस बंदर के कुछ नहीं पांच रुपे दे दीजेगा ठीक है भाई ये लो पांच रुपे और ये बंदर हमारे हवाले कर दो ठीक है बाबु जी ले ले जे इस बंदर को तो ऐसे ही दादा जी को मिल जाता है तोटो इस बंदर का नाम होता है टोटो जो दादा जी को मिलता है इस तांगे वाले से टोटो की आईज बहुत वाइट थी और जो उसकी दाथ थे वो मोतियों की तरह चमकते थे इतने वाइट थे लेकिन जो उसकी पूछ थी वो सबसे कमाल बात थी उसकी बॉड़ी के अंदर जो उसकी पूछ थी वो एक तरीके से उसके तीसरे हाथ की तरह काम करा करती थी रही थी अरे अब ये मैं कैसे बताऊंगा दादी जी को कैसे बताऊंगा अपनी पत्नी को के मैंने एक और बंदर खरीद लिया एक और एनिमल ले लिया वो तो पहले से ही इतना एनिमल्स को नवरत करती है यही चीज दादा जी के दिमाग में बार बार चल रही थी दादी को एनिमल्स बिल्कुल भी पसंद नहीं थे और उन्होंने एक और एनिमल ले लिया था तो वो सोचते हैं कि वो टोटो के बारे में दादी को नहीं बताने वाले वो तभी बताएंगे टोटो के बारे में जब दादी का मूर बहुत अच्छा होगा अब रसकिन बॉंड और दादा जी के बीच में प्लैनिंग चलती है कि आखिर टोटो को कहां पर छुपा के रखा जाए तो डिसाइड होता है कि रसकिन बॉंड की जो अलमीरा है उसके अंदर रखा जाएगा टोटो को और उसको एक हुक से भांदिया जाएगा जैसे ही वो टोटो को रसकिन बॉंड के अलमीरा के अंदर हुक से भांद कर चले जाते हैं टोटो थोड़ी देर में उससे बाहर निकलता है रसकिन बॉंड के सारे कपड़े फार देता है और दिवारों पर भी खरोचो के निशान बना देता है जैसे ही दादा जी और रस्किन बॉंड वापस अपने रूम के अंदर रस्किन बॉंड के रूम के अंदर लोटते हैं उन्हें टोटो दिखता है शैतानी करते हुए ये चीज देखकर रस्किन बॉंड टेंशन में हो जाते हैं अरे अगर अगर दादी को पता चल गया तो अब क्या होगा दादी तो बहुत गुस्सा करने वाली है दादा जी मन ही मन खुश हो रहे होते हैं और बोलते हैं कि देखो अच्छा हुआ हम लोग सही टाइम पर आ गए बेटा नहीं तो ये रस्सी बना कर बाहर निकल जाता और ये सारे इंसिडेंट होने के बाद दादा जी को जाना होता है एक दिन सारंगपूर तहरा दुन से सारंगपूर दादा जी को जाना होता है अपनी पैंशन कलेक्ट करने के लिए वो ट्रेन के अंदर बड़े मजे से ट्रेवल कर रहे होते हैं लेकिन यहां पर कहानी में एक ट्विस्ट है दादा जी के साथ कौन ट्रैवल कर रहा होता है दादा जी के साथ उनके बैग में होता है टोटो और उनकी जेब में होता है एक टोटो और टोटो बड़े ही मज़े से बैग के अंदर हिल डूल रहा होता है और जितने भी ट्रेन के अंदर लोग होते हैं वो दादा जी को अपनी टिकेट दिखाने के लिए बोलते हैं दादा जी अपनी टिकेट तो दिखा देते हैं लेकिन तभी बैग से निकल जाता है टोटो टोटो अपनी गरदन दिखा कर हसने लग जाता है यह देखकर जो train master है वो थोड़े से डर जाते है station master sorry थोड़े से घबरा जाते हैं डर जाते हैं और वो बोलते हैं कि ये क्या चीज़ है ये तो कुटा है ये तो कुटा है दादा जी उनको explain करने की कोशिश करते हैं ये कुटा नहीं है ये तो मंकी है आप इससे डरे ना मैं आपको बैग भी खोल के दिखा देता हूँ वो बैग भी खोल के दिखाते हैं लेकिन जो station master होता है वो बोलता है नहीं नहीं ये तो कुटा है इसकी पूरी टिकेट लगेगी आपको दो रुपे देने पड़ेंगे इसकी पूरी टिकेट सोचो पहले कितनी सस्ती हुआ करती थी टिक्टे अब तो कितनी महंगी हो गई है दादा जी फिर उसे दो रुपे दे देते हैं और गुसे में आकर अपनी जेब से टॉटोईस भी निकालते हैं और बोलते हैं क्या इसकी भी टिकेट लगेगी सर तो वो बोलता है कि नहीं नहीं इसकी कोई टिकेट नहीं लगेगी लेकिन इस कुत्ते की टिकेट लगेगी वो टोटो को कुत्ता समझ रहे थे स्टेशन मास्टर ये बड़ा फणी इंसिडेंट होता है दादा जी के साथ जैसे तैसे करकर वो वापस आ जाते हैं अब दादा जी फाइनली डिसाइड करते हैं कि मैं दादी को बता ही दूँगा कि मैंने एक बंदर खरीदा है जिसका नाम टोटो है और वो दादी को बता देते हैं दादी जादा कुछ गुस्सा तो नहीं करती लेकिन फिर टोटो को रख दिया जाता है एक घदी के साथ घदी का नाम होता है नाना बड़ा ही फनी सा नाम होता है इसका लेकिन टोटो बहुत नौटी था और उसको इतना तंग करा करता था उसके कान खीच लिया करता था उसको बहुत परिशान करके रखता था टोटो टोटो बिल्कुल इनसानों की तरह नहया करता था पहले वो एक उंगली डाल कर पानी का temperature चेक करता था और फिर अराम से अगर temperature सही होता था तो पानी के अंदर लेट जाता था और जब वो फटाफट पानी का टेंपरेचर थोड़ा कम होने लगता था तो वो फटाफट भाग कर किचन के अंदर चले जाता था और जहां पर आफ जल रही होती थी वहां पर उसके पास खड़ा होकर सूख जाया करता था तोटो बिल्कुल इंसानों की तरह नाता था ऐसे ही साबुन लगाता था जैसे रस्किन बॉन लगाया करते थे और बिल्कुल ऐसे ही रेडी हुआ करता था जैसे रस्किन बॉन रेडी हुआ करते थे एक तिन की बात है किचन में पानी गरम हो रहा था टोटो महाशे घुमते घुमते वहाँ पर पहुचे उन्होंने पानी के अंदर उंगली डाल कर देखी तो उन्हें लगा परफिक्ट टेमप्रेचर और वो उस पानी के अंदर जाकर लेट गए जब वो उस पानी के अंदर जाकर लेटे तो उन्हें बड़ा मज़ा आने लगा धीरे धीरे करकर वो पानी का temperature increase हो रहा था लेकिन टोटो जैसे ही बाहर निकलने की कोशिश करता था उसे ठंड लगती थी तो वो सोचता था कि अरे इस गरम गरम पानी के मज़े लिए जाएं और अराम से यहीं पर रहा जाएं तो वो उस पानी के अंदर रहता था लेकिन पानी तो गरम होता जा रहा था और टोटो फिर बड़ी मुश्किल से निकलने की कोशिश करता है लेकिन निकल नहीं पाता तो अगर तुमें भी टोटो फ्राई नहीं खाना अपनी जिन्दगी में कभी भी तो फटा फट इस वीडियो को लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और शेयर तो करी दो वीडियो उसको बहुत सारे ऐसे वीडियो बनाए होए है मैंने शौट वाले एक दिन की बात है दादी ने बहुत टेस्टी पुलाओ बनाया था उन्होंने फटा फट उस पुलाओ को डाइनिंग टेबल पर रख दिया और सब को बुलाने के लिए चली गई तभी टोटो आता है साइड से और बैट कर टेबल पे खाने लग जाता है पुलाओ अपने हाथ उसे दादी ये देख लेती है जब वो आ रही होती है वापस वो गुस्से में उसकी तरफ भागती है तो वो उनकी तरफ प्लेट फेक देता है फिर एक अंटी जी उसकी तरफ भागती है तो उनकी ओपर पानी फेक देता है वो और वो पुलाओ का बरतन लेकर बाहार पेड की टहनी पर बैठ जाता है और बड़े मजे से उन्हें चिडा कर खाता है पुलाओ टेस्टी टेस्टी यमी यमी और फटाफट पुलाओ खाकर जब वो देखता है कि पुलाओ खतम हो गया बरतन के अंदर तो गुस्से में आ जाता है टोटो अरे यह क्या हुआ मेरा टेस्टी पुलाओ खतम हो गया ये लो तुम अपने बरतन और वो गुस्से में आकर बरतन को उपर से फेक देता है वो बरतन भी तूड जाता है ये रोज की ही बात थी टोटो की टोटो कभी कपड़े फार देता था कभी बरतन तोड़ दिया करता था अब दादा जी और दादी बहुत परिशान हो जाते हैं टोटो की इस हरकत से तो वो तांगे वाले को वापस आता देख कर उसको बोलते हैं अरे भीया अरे भीया प्लीज तुम अपने बंदर को वापस ले लो और तुम क्या रकम दोगे हमे अपने बंदर की अरे सर मैं तो गरीबात में हूँ अब तीन रुपे तीन रुपे में बेग दीजिए मुझे वापस टोटो को तो जैसे तैसे करकर तांगे वाला तीन रुपे में वापस ले लेता है टोटो को और अब यहीं पर खतम होती है स्टोरी अब वो वापस टोट को इसलिए दे देते हैं क्योंकि टोटो काफी expensive पढ़ रहा था उन्हें as compared to other animals के पालने को टोटो बरतन तोड़ दिया करता था कपड़े खराप कर दिया करता था और कुछ ना कुछ पंगे लेता ही रहता था वो सबसे तो टोटो बड़ा ही मत्तब naughty animal था और यही स्टोरी यह नहीं पर खतम होती है बहुत short में मैंने इसको बना दिया है like subscribe और share करना ना भूले और भी ऐसे stories देखते रहे मैं अपने channel पर डालता रहता हूं so thanks for watching see you in the next one